pawan singh को तीन लाख सत्तर हज़ार के आसपास हाँ वोट मिलेगा।
अच्छा। हाँ।
उपेंद्र कुशवाहा जी को दो सवा दो लाख के आसपास।
अच्छा।
पवन सिंह थोड़ा सा लीड में है, वही दस पंद्रह हज़ार बीस हज़ार के यही अंतर होना चाहिए जीत में।
थोड़ा सा लीड में। अच्छा।
जो
टक्कर है दो ही लोग के बीच में है, pawan singh और राजा राम सिंह जी।
हाँ। अच्छा।
अगर थोड़ा सा वोट इधर से उधर अगर स्विंग करेगा तो दोनों में से कोई उम्मीदवार निकल सकता है।
अच्छा।
पवन सिंह का पलड़ा थोड़ा भारी तो जरूर है, लेकिन अगर जितना लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं उतना अगर वोट ट्रांसफर नहीं हुआ होगा तो शायद राजा राम सिंह जी का पलड़ा भारी हो जाए।
अच्छा। हम्म। हम्म। हाँ। Karakat के ग्राउंड जीरो से मैं बता रहा हूं, ये सबसे ताजा सर्वे है कि कहीं ना कहीं टक्कर जो है बहुत एकदम माइनर का है।
जो नौजवान बच्चे हैं
कांटे की टक्कर।
हम्म।
जो मोबाइल पे ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, उनका सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा है पवन सिंह।
हम्म। काफी ज्यादा है।
न्यू जनरेशन का जो फैक्टर है, यही डिसाइडिंग मूवमेंट भी हो सकता है।
हम्म।
यहाँ मुस्लिम बहुल क्षेत्रों में पवन सिंह को वोट दिया गया है।
हम्म।
पवन सिंह एक विशेष समाज से आते हैं जो कि वो एनडीए को सपोर्ट करते हैं, लेकिन हाँ, जिसके कारण क्या हुआ कि लोगों में ये है कि वहाँ पर बिखराव हुआ है।
हम्म। अच्छा। अच्छा।
बड़े नेताओं के बाद जो जंग, बीच में जो जंग होती है ना, कभी-कभी तीसरी बाजी भी मार लेता है।
हम्म। अच्छा।
हाँ, मार्जिन बहुत पतला है, बहुत ही पतला है, पंद्रह बीस हज़ार या मान लो मैक्सिमम हो सकता है तो चालीस पचास हज़ार।
हम्म। हम्म।
चिराग पासवान भी आए थे तो उनका इम्पैक्ट पड़ा।
हम्म।
लास्ट के जो पाँच दिन है, मतलब उसमें इम्पैक्ट पड़ा है।
हम्म। पड़ा। दोस्तों, पूरे भारत में Karakat लोकसभा क्षेत्र जो है वो बहुत ट्रेंडिंग रहा। चुनाव खत्म हो गए, अब सभी लोग जो है Exit Poll के आगे बढ़ रहे हैं। बता दें आपको, सबकी आंखें और निगाहें जो है वही Exit Poll पे अड़ी हुई है कि Karakat से क्या पवन सिंह निकल रहे हैं, राजा राम निकल रहे हैं, उपेंद्र कुशवाहा निकल रहे हैं। ये लोग जो है दिन रात सर्च कर रहे हैं और दिन रात एक दूसरे से पूछ रहे हैं। अभी देखिए हमारे साथ Karakat के कुछ लोग हैं, इनसे हम सही और सटीक जो है सर्वे करने वाले हैं और जानेंगे कि Karakat का जो माहौल है अब किसके तरफ मुड़ गया है, कौन अभी निकल रहा है, किसको कितने वोट आए हैं, ये सारी चीज जो है इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं। क्या नाम है भैया?
मेरा नाम चंदन कुमार है। हाँ,
अच्छा, क्या लगता है अभी Karakat का जो है स्थिति क्या है, क्या सर्वे से कुछ पता चल रहा है?
जो Karakat की स्थिति है ये एक तरह से त्रिकोणीय यहाँ पर स्थिति है, जिसमें कि एनडीए से उपेंद्र कुशवाहा जी हैं, निर्दलीय पवन सिंह जी हैं और <clears throat> India गठबंधन से राजा राम सिंह जी हैं।
अच्छा। जी। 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 तो कहीं ना कहीं लोग जो हैं आंखें निगाहें बैठा कर बैठे हैं, देख रहे हैं कि इस बार जो है Karakat में कौन जीत रहा है, किसको कितने वोट आएंगे, कुछ आंकड़ा अनुमानित है क्या?
हाँ, राजा राम सिंह जी माले हैं। हाँ, कुछ संबंधी, कुछ मित्र, कुछ हमारे डेहरी के निवासी, उनसे फीडबैक मिला है कि पवन सिंह को तीन लाख सत्तर हज़ार के आसपास हाँ वोट मिलेगा और मिल चुका है।
जी। हम्म। अच्छा। हाँ।
और राजा राम सिंह जी को लगभग तीन लाख पैंतीस या चालीस हज़ार के आसपास वोट आया है और फिर उपेंद्र कुशवाहा जी को दो सवा दो लाख के आसपास।
अच्छा। अच्छा, ये जो है Karakat में मतलब चल रहा है एक दूसरे के मुहामुही और लोग जान रहे हैं कि हाँ
हाँ, ये आंकड़ा हो सकता। बिल्कुल, एक तरह से जो आप लोग Exit Poll कर रहे हैं तो ये एक तरह से हमारा भी Exit Poll ही है।
हाँ। अच्छा, Karakat के लोग जो है Exit Poll भी बना के रखे हुए हैं।
बिल्कुल, हाँ।
अच्छा अच्छा, क्या लग रहा है इनके हिसाब से जो है पवन सिंह आगे निकल रहे हैं तीस हजार चालीस हजार वोटों से?
हाँ, पवन सिंह यहाँ पे दो लोगों में फाइट है, पवन सिंह और राजा राम जो उम्मीदवार हैं, तो यही अंतर होगा, दस पंद्रह हज़ार बीस हज़ार से ज़्यादा का अंतर नहीं होना चाहिए जीत में।
हम्म हाँ। हम्म यानी कि मुकाबला बहुत मतलब टक्कर का रहा है।
बहुत कांटे कांटे की टक्कर की मुकाबला है। हाँ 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 कटे।
अच्छा, टक्कर की मुकाबला रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं अभी जो है आंकड़ों के मुताबिक से, सूत्रों के हवाले से जो आ रहा है उससे पवन सिंह निकल रहे हैं, थोड़ा सा लीड में।
हाँ, पवन सिंह थोड़ा सा लीड में है, वही दस पंद्रह हज़ार बीस हज़ार के यही अंतर होना चाहिए जीत में, जो जीत हार हो।
अच्छा, हाँ, अच्छा, किस मुद्दे पे वोट किए थे इस बार आप लोग?
हाँ जी,
देखिए, हम लोग जो है विकास के मुद्दे पे ही वोट किए हैं कि यहाँ पे विकास हो, जो कार्य पहले से नहीं हो सका है, जो रुका हुआ है, बहुत सारी यहाँ पे जो मुद्दे हैं उन पे काम नहीं हो पाया है, तो उसी सब मुद्दों पर काम करवाने के लिए और विकास करवाने के लिए ही वोट किया गया है।
हम्म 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 अच्छा अच्छा, आपको एक और बात बताइए, Karakat का माहौल आप लोग देख रहे हैं, कहीं ना कहीं जो है अनुभवी थोड़े से लग रहे हैं।
जी।
भैया बता रहे हैं कि पवन को तीन सत्तर, राजा राम को तीन चालीस के आसपास, उपेंद्र को दो पंद्रह बीस के आसपास। ये आंकड़े जो है लोगों के प्रति जो है बातें चल रही हैं Karakat में।
हाँ, ये तो सही है कि मेन जो टक्कर है दो ही लोग के बीच में है, पवन सिंह और राजा राम सिंह जी।
हम्म हाँ। अच्छा।
जैसा कि मूवमेंट यहाँ का मतलब समझ में आता है, जो इष्ट मित्र और जो लोग हैं उनकी बातें सुन के, और उपेंद्र जी थोड़े से पीछे चल रहे हैं और मेन रूप से पवन सिंह और राजा राम जी में ही टक्कर है।
हाँ। हम्म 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 हम्म
लेकिन उसमें भी है कि अगर थोड़ा सा वोट इधर से उधर अगर स्विंग करेगा तो दोनों में से कोई उम्मीदवार निकल सकता है।
अच्छा। हम्म
किसी का ये बिल्कुल ही नहीं कहा जा सकता है कि कंफर्म है।
अच्छा, लेकिन लेकिन सोशल मीडिया पे तो काफी तगड़ा हवा था कि पवन सिंह एक तरफा चुनाव निकाल रहे हैं।
तो नहीं, देखिए, अब यहाँ पे बहुत सारे चीज़ों पर बेसिक बेस पे होता है।
हम्म
जैसे एक जातिगत यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण है, खासकर ये बिहार है, Karakat का क्षेत्र है, रोहतास जिला है, ये, ये बगल में औरंगाबाद है, तो ये सब में जाति एक बहुत प्रमुख मायने रखता है।
हम्म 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 हम्म
और प्लस में यहाँ के जो पुराने नेता जो जैसे पहले जीते हैं और कुछ काम वो लोग नहीं कर पाए हैं, तो कुछ एंटी इनकम्बेंसी भी काम कर रहा है, ठीक है।
हम्म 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 हम्म
तो इस हिसाब से पवन सिंह का पलड़ा थोड़ा भारी तो जरूर है, लेकिन अगर जितना लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं उतना अगर वोट ट्रांसफ़र नहीं हुआ होगा तो शायद राजा राम सिंह जी का पलड़ा भारी हो जाए थोड़ा सा, लेकिन मार्जिन बहुत पतला रहेगा इसमें, बहुत पतला मार्जिन रहेगा।
अच्छा। हम्म हम्म हाँ। अच्छा, बहुत पतला मार्जिन रहेगा। अच्छा, लेकिन जो है सोशल मीडिया पे एक तरफा जो है पवन सिंह जीत गए जीत गए वो चल रहा है, लेकिन धरातल पे Karakat के ग्राउंड जीरो से मैं बता रहा हूं, ये सबसे ताजा सर्वे है कि कहीं ना कहीं टक्कर जो है बहुत एकदम माइनर का है।
कांटे की टक्कर है। हाँ, सही कह रहे हैं, एकदम कांटे की टक्कर है, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है।
हाँ हम्म हम्म अच्छा, जातीय समीकरण की बात करें तो किस हिसाब से कितने वोट का अनुमानित है?
हम्म।
जातीय समीकरण की बात करें तो जो डाटा हम लोग के पास है वो लगभग तीन लाख से ज़्यादा यादव वोटर्स हैं, ढाई लाख के आसपास यहाँ पे कोयरी और कुर्मी वोटर्स हैं, दो लाख राजपूत वोटर्स हैं, दो लाख वैश्य हैं, पचहत्तर हज़ार ब्राह्मण वोटर्स हैं और पचास हज़ार भूमिहार वोटर्स हैं।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन क्या होता है कि पवन सिंह एक एक स्टार हैं, तो उनके लिए थोड़ा सा जो जातिगत जो समीकरण है उससे वो ऊपर उठ के उनकी जो छवि है लोगों के बीच, तो उसका भी उनको फ़ायदा मिला है।
हम्म। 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 अच्छा।
ठीक है, पवन सिंह को इसका फ़ायदा मिला है क्योंकि जो नौजवान बच्चे हैं जो मोबाइल पे ज़्यादा एक्टिव रहते हैं उनका सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा है पवन सिंह।
हम्म। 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 काफी ज्यादा है।
हाँ, वो चाहे कोई भी कास्ट का हो, मतलब मेरे को लगता है कि उनका सपोर्ट पवन सिंह को है।
अच्छा,
और ये जो न्यू जनरेशन का जो फैक्टर है यही डिसाइडिंग मूवमेंट भी हो सकता है यहाँ पर।
हम्म। अच्छा, कहीं ना कहीं लोगों के मन में एक और सवाल चल रहा है मुस्लिम वोटर्स को लेकर, उसको लेकर क्या कुछ है काराकाट में पवन सिंह को लेकर?
देखिए, मुस्लिम जो वोटर्स हैं वो आप देखिए कि इंडिया गठबंधन को कहा जाता है कि जाता है, लेकिन कुछ पवन सिंह को भी इस बार कुछ एरियाज में मतलब मिले हैं।
हम्म। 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 हम्म।
जैसे आप डेहरी शहर, काराकाट का सबसे बड़ा शहर डेहरी है, तो यहाँ भी कुछ इलाकों में नासरीगंज में आ, मुस्लिम बहुल क्षेत्रों में पवन सिंह को वोट दिया गया है।
हम्म। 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 अच्छा, ये भी सुनने को मिल रहा है कि पवन सिंह को जो वोट मिले हैं महिलाओं लोगों का ज्यादा वोट मिला है।
हाँ, ये बात सही है, महिला लोगों का वोट जो है पवन सिंह को मिला है, क्योंकि महिलाएं से पावर स्टार इनको बोला जाता है, सुपर स्टार, एक्टर भी है, सिंगर भी हैं, तो जो सुनते हैं गाने इनके तो वो सब दीवाने हैं, लड़के हो चाहे लड़कियां हो, औरतें हो, तो इस सबसे ज़्यादा लोग प्रभावित है।
हम्म। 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 सारा ज्यादा लोग प्रभावित है।
हाँ, यही है।
तो कहीं ना कहीं काराकाट का जो है आपको बता दे समीकरण अभी बता अभी बता दे Exit Poll को लेकर सबसे ताजा सर्वे में तो कहीं ना कहीं राजा राम और पवन सिंह और उपेंद्र जी जो हैं वो दूर दूर तक नहीं दिख रहे हैं।
दूर दूर तक नहीं, देखिए त्रिकोणीय मुकाबला है, लेकिन जैसा दोस्तों का फीडबैक आया या संबंधित जो हमारे जो टीम है उससे जो फीडबैक आया है उसमें आया है कि मतलब जो टक्कर है वो राजा राम सिंह जी और पवन सिंह में है।
हम्म। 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 हम्म।
क्योंकि लोग बोलते हैं कि जैसे पवन सिंह एक विशेष समाज से आते हैं जो कि वो एनडीए को सपोर्ट करते हैं, लेकिन हाँ, जिसके कारण क्या हुआ कि लोगों में ये है कि वहाँ पर बिखराव हुआ है, इसीलिए कंटेस्ट में राजा राम सिंह मतलब आ गए हैं।
हम्म। अच्छा। अच्छा। हम्म। हाँ, कहीं ना कहीं जो है पवन सिंह के निर्दलीय चुनाव लड़ने से काराकाट में उपेंद्र कुशवाहा का वोट तो कटा है, इससे फायदा जो है वो राजा राम जी को हुआ है।
बिल्कुल हुआ है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट हुआ है।
हम्म? हम्म।
और इसके लिए जैसे देखिए उपेंद्र कुशवाहा भी एक बड़े नेता हैं, बिहार के एक समाज के बहुत बड़े नेता हैं।
हम्म।
पवन सिंह सुपर, उनको बोला जाता है पावर स्टार है।
हम्म।
तो आप देखिए कि कहीं ना कहीं बड़े नेताओं के बाद जो जंग, बीच में जो जंग होती है ना, कभी-कभी तीसरी बाजी भी मार लेता है।
हम्म। अच्छा।
हाँ, तो ये सिनारियो भी हो सकता है।
हम्म।
हम लोग इसको डिनाई नहीं कर सकते हैं कि राजा राम सिंह जो है वो बहुत पीछे हैं।
हाँ। अच्छा।
हाँ,
अच्छा, आप लोग किस मुद्दे पे वोट किया? ये तो रहा कर, Karakat का भी Exit Poll, आप लोग किस मुद्दे पे वोट किए?
देखिए, हम लोग विकास के मुद्दे पे वोट किए हैं।
हम्म।
जैसे डेयरी का सबसे बड़ा जो मुद्दा है डालमिया नगर फैक्ट्री का, यहाँ पर पच्चीस हज़ार एम्प्लॉयज़ काम करते थे, उस पर एक लाख जनसंख्या आश्रित थी।
हम्म। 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 हम्म।
तो यहाँ का सबसे बड़ा मुद्दा आपको है कि डालमिया नगर फैक्ट्री खुले।
हम्म।
और उसके बाद जो दूसरा बड़ा मुद्दा है, अभी मकराइन पाली पुल है, आरओबी, वो बंद पड़ा है एक साल से, जी की मरम्मत हो रहा है हो रहा है, लेकिन एक साल बीत गए, जिसके कारण बहुत सारे ऐसे मरीज हैं उन्हें चार किलोमीटर घूम के आना पड़ता है।
हम्म। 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 हम्म।
कई मरीजों की मौत भी हो चुकी है, लेकिन रेलवे प्रशासन इस पर कोई संज्ञान नहीं ले रहे हैं।
अच्छा। बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म।
आम जनता में काफ़ी रोष है, मतलब हर कोई उस
हम्म, हम्म। बिल्कुल, कहीं ना कहीं हम पटना से भी आए तो बहुत गंदा तरीके से आए, मतलब रास्ता जो है उधर नदी के किनारे से आना पड़ा, डेहरी जाने के लिए मेन कोई रोड नहीं मिल पाया हमको।
बिल्कुल बिल्कुल। और ये भी है मुद्दा कि पाली पुल जल्दी से जल्दी बने और एक दो और आर ओ बी डेहरी ऑन सोन में बनना चाहिए।
ठीक है। अच्छा।
हाँ
अच्छा, अभी के सर्वे के हिसाब से अगर पवन सिंह जीतते हैं तो वही पंद्रह बीस हजार वोटों से जीतेंगे।
हाँ, मार्जिन बहुत पतला है, बहुत ही पतला है, पंद्रह बीस हज़ार या मान लो मैक्सिमम हो सकता है तो चालीस पचास हज़ार।
हम्म। हम्म। अच्छा।
हाँ, मैक्सिमम, जो कि
जो लोग ये अंदाजा लगा रहे थे कि पवन सिंह दो लाख प्लस वोटों से जीतेंगे, वो गलत होगा।
नहीं सर, जब यहाँ पर जब रैलियाँ हुई डेहरी ऑन सोन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आए, फिर उसके बाद अन्य जगहों पे अमित शाह जी आए, राजा राम, राजनाथ सिंह आए, जेपी नड्डा जी आए, और भी क्षेत्रीय दल के बहुत बड़े-बड़े नेता जैसे यहाँ पर चिराग पासवान भी आए थे, तो उनका इम्पैक्ट पड़ा।
हम्म। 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 हम्म, बिल्कुल। हम्म। हम्म।
लास्ट के जो पाँच दिन है, मतलब उसमें इम्पैक्ट पड़ा है।
हम्म। पड़ा है।
हाँ, बहुत।
वो कहीं ना कहीं वोट जो है उपेंद्र कुशवाहा के तरफ भी मूव किया था। लेकिन फिलहाल जो है Karakat से अभी मैं आपको लाइव सर्वे बता रहा हूं, आपको जो है Exit Poll बता रहा हूं कि कितना मार्जिन रहेगा वोटों का, तो बहुत ज़्यादा का अंतर नहीं है। कहीं ना कहीं राजा राम और पवन सिंह, पवन सिंह अगर राजा राम से जीतते हैं तो वही पच्चीस तीस हजार वोट मैक्सिमम वोटों से जीत पाएंगे। और भी जो है लाइव आपको Karakat से मैं आपको बता रहा हूँ। फिलहाल ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कॉमेंट सेक्शन में जाके अपना सुझाव जरूर रखिएगा। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।